आज के लेसन में हम ड्राइंग करना पहले देखेंगे। ये सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप है, क्योंकि जब तक आपके फैब्रिक के ऊपर कुछ अच्छा डिज़ाइन नहीं बना, कुछ ट्रेस नहीं हुआ तो it's useless to move forward. मैं ये एलईडी लाइट को यूज़ कर रही हूँ। इसको मैंने अपने ग्लास के टेबल के नीचे रख लिया है और इसके ऊपर अब मैं ये प्रिंटेड फ्लोरल जो है ये मैंने रखा है। आप या तो प्रिंट करवा लें if your drawing is not good. अगर आपने खुद ड्रॉ कर सकते हैं तो अपने हाथ से ड्रॉ करने के बाद फिर उसको ट्रेस कर लें। तो अब इस लाइट को रखने का ये फ़ायदा है कि जब मैं अपना फैब्रिक रखूँगी तो I will be easily able to trace this design on my fabric. अब क्योंकि फैब्रिक आपका इस पोजीशन पे हिल सकता है तो उसके लिए नेसेसरी है कि हम मास्किंग टेप जो है उसको एंड्स पे जो है वो लगा लें, ताकि जो silk फैब्रिक है वो बिल्कुल भी हिले ना। चारों कोनों में मैं थोड़ी थोड़ी सी टेप लगा लूँगी, ज़्यादा फैब्रिक के ऊपर नहीं लगानी ताकि जब चिप ऑफ होगी टेप तो फैब्रिक थोड़ा सा डैमेज हो सकता है, तो इसलिए बहुत ही कॉर्नर्स में छोटी छोटी सी टेप्स लगा लें। मैं एट बी पेंसिल जो है यूज़ कर रही हूँ। ये स्केचिंग की एट बी पेंसिल जो है इसका इम्प्रेशन बहुत डार्क होता है, लेकिन अगर आपके पास ये नहीं है तो इट्स परफेक्टली ओके, आप नॉर्मल पेंसिल भी यूज़ कर सकते हैं। उसका काफ़ी लाइट होगा, थोड़े सी स्ट्रगल करनी पड़ेगी। इस पेंसिल का ये है कि मैं बहुत ही कम प्रेशर के साथ जो है वो ट्रेस कर रही हूँ एज़ कंपेयर टू जो हमारे पास एच बी पेंसिल होती है। अदरवाइज़ अगर आप के पास टू बी, सिक्स बी या फोर बी पेंसिल है तो that will equally work well और आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। उसका भी जो है वो इम्प्रेशन काफ़ी अच्छा होता है without any, without exerting so much pressure. So I will keep tracing the complete flower और इसके बाद मैं इस फैब्रिक को जो है वो अपने वुडन फ्रेम पर स्ट्रेच कर लूँगी। तो ये एक मेथड है आपका ट्रेस करने का अपने फैब्रिक पे कोई भी फ्लोरल या कोई भी design by printing your design first.